Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक। वैसे तो इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग समझ गए थे चुंबक क्या है, चुंबकीय क्षेत्र क्या है, कंपास क्या है और स्टेट का प्रयोग, ये सारी चीज़ें हम लोग इसके पहले वाले वीडियो में समझ गए थे। लेकिन इस वीडियो में हम लोग समझेंगे चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ क्या है। और इसको समझने से पहले आप लोगों को ये मालूम होना चाहिए कि चुंबकीय क्षेत्र किसे कहते हैं, जो कि मैं इसके पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी बता दे रही हूँ। देखिए, चुंबक जितने एरिया तक के वस्तुओं को अपनी ओर खींच पाता है उस एरिया, उस क्षेत्र को बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र, मैग्नेटिक एरिया। जैसे कि यहाँ पर मैं एक चुंबक बना ली हूँ, ये कौन सा चुंबक है? छड़ चुंबक है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, वही वाला चुंबक मैं यहाँ पर बनाई हूँ। ये इसका नॉर्थ पोल हो गया, ये इसका साउथ पोल हो गया। अब ये जो चुंबक है जितना एरिया तक के वस्तुओं को अपनी ओर खींच पाएगा, लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तुओं को ना ही खींच पाता है चुंबक, तो जितना एरिया तक के वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित कर पाएगा इस एरिया को बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इस चुंबकीय क्षेत्र को दिखाने के लिए कैसे दिखता है, किस तरह ये चुंबक जो होता है किसी भी लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु को खींच पाता है, आखिर ये चुंबकीय क्षेत्र दिखता कैसे है, इसको दिखाने के लिए जो रेखाएं हम लोग खींचते हैं उसी को बोला जाता है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को चुंबकीय क्षेत्र इतना दूर तक है ना चुंबक, चुंबकीय क्षेत्र, तो इसको दिखाने के लिए हम लोग रेखा खींचते हैं। और वो रेखा कैसे होती है? ऐसे होती है, ऐसे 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 होती है, फिर ये ऐसे होता है, ऐसे होता है, फिर ऐसे होता है, ठीक है, ये सभी। और ये जितनी भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती है ना, सभी नॉर्थ पोल से निकलती है इस तरह और साउथ पोल में जाकर एंटर करती है। नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, इस तरह सभी नॉर्थ पोल से निकलेंगी और साउथ पोल में आकर एंटर करेंगी, सभी निकलेंगी इस तरह, ठीक है, और इस तरह जाकर एंटर करेंगी जैसा कि। और इस तरह बहुत सारी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं और इन्हीं चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कारण ये चुंबक जो होता है ना, किसी भी लोहे या फिर लोहे के वस्तु को क्या करता है, अपनी ओर आकर्षित कर पाता है। तो चुंबकीय क्षेत्र जो होता है ना, बिल्कुल इसी तरह दिखता है, ठीक है। और चुंबकीय क्षेत्र को दिखाने के लिए हम लोग क्या खींच दिए, ये ये रेखा खींच दिए, और इन्हीं रेखाओं को तो बोलते हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं। इसमें कौन सी बड़ी बात है, जैसा कि आप इमेज में देख लीजिए, इस तरह का चुंबकीय क्षेत्र रेखा होता है एक चुंबक का, और जिसके वजह से चुंबक जो होता है कोई भी लोहे या फिर लोहे से बनी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित कर पाता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जो ये जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ हैं वो चुंबक के नॉर्थ पोल से यानी कि उत्तरी ध्रुव से निकल कर साउथ पोल यानी कि दक्षिणी ध्रुव में जा रही है, साउथ पोल में जा रही है। लेकिन चुंबक के अंदर की जो दिशा होती है ना, बाहर की दिशा तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, लेकिन इस चुंबक के अंदर की दिशा होती है साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो यही पूछा जाता है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा क्या होती है चुंबक में। तो चुंबक में चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, ठीक है, और चुंबक के अंदर साउथ से नॉर्थ की तरफ, ठीक है। तो यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। चुंबकीय क्षेत्र रेखा का जरा गुण देख लीजिए, कुछ फीचर्स है, विशेषता है। ये सतत बंद वक्र होती है। सतत बंद वक्र मतलब इस तरह घूमती रहती है, ये कंटिन्यूअस चलती रहती है, ऐसे गोल गोल चलती रहेंगी। ऐसा नहीं है कि बीच में ऐसे कट जाएंगी या फिर ऐसे कट जाएगा फिर इस तरह इंटर कर जाएंगी, ऐसा नहीं होता। ये हमेशा सतत बंद होती है, इस तरह गोल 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 इस तरह लगाती रहेंगी। ये भी ऐसे गोल रहेगा, ये भी ऐसे गोल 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 सतत वक्र चलती रहेंगी, ये बीच में से कहीं कटेगा नहीं। दूसरा फीचर्स क्या होता है, ये उत्तरी ध्रुव से निकलकर तो दक्षिणी ध्रुव में जाती है, ये तो हम लोग समझ ही गए, नॉर्थ से निकलकर साउथ में जाती है। एक मिनट, ये बहुत ज़्यादा ये हो गया, इसको ज़रा साफ साफ लिख देती हूँ, ठीक है। तीसरा गुण क्या है, क्षेत्र रेखाएं घनी होने पर चुंबकीय क्षेत्र प्रबल होता है। देखिए जहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं बहुत ही ज़्यादा होगी वहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र ना ज़्यादा देखने को मिलेगा, वहाँ पर क्या ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र प्रबल यानी कि बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। देखिए यहाँ पर इस चुंबक में कहाँ चुंबकीय क्षेत्र आप लोगों को ज़्यादा दिख रहा है, ज़रा ध्यान दीजिए तो बताइए कहाँ पर दिख रहा है। ये पोल, दोनों पोल की तरफ, यहाँ पर जो है ना पोल के पास चुंबकीय क्षेत्र रेखा एक दूसरे के बहुत पास पास है, बहुत घनी है। यहाँ पर भी क्या है, बहुत पास पास है, घना है, इसीलिए यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं ज़्यादा है और इसी के कारण यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र ज़्यादा देखने को मिलता है और यहाँ पर प्रबल चुंबकीय क्षेत्र होता है। अब यहाँ पर चुंबकत्व का गुण बहुत ज़्यादा होता है। और यहाँ पर देखिए बीच में यहाँ पर ज़्यादा उतना दूर दूर है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ, तो यहाँ पर उतना चुंबकीय क्षेत्र देखने को नहीं मिलेगा जितना ज़्यादा आप लोगों को पोल यानी कि ध्रुवों पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो गई क्लियर बात। आगे देखिए, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। ये जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं ऐसे बनाई हूँ, ये एक दूसरे को ऐसे फिर ऐसे कभी नहीं काटती हैं, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। अब आगे देखिए, ये आप लोग समझ गए चुंबक के कारण चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं। अब आप लोगों के मन में ये सवाल जरूर उठना चाहिए कि मैम आप बताई थी कि किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो उसके चारों तरफ भी तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, तो उसकी रेखाएं कैसे दिखती हैं। तो देखिए अब हम लोग समझते हैं कि तार के कारण कैसे विद्युत सॉरी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं देखने को मिलती है। देखिए सीधे चालक से धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र, यानी कि कोई सीधा तार है ऐसे और इसमें से मान लीजिए नीचे से ऊपर ऐसे धारा प्रवाहित हो रही है, तो इसमें भी चुंबकीय क्षेत्र चारों तरफ उत्पन्न होगा। तो इस तरह इसको कैसे दिखाएंगे, यहाँ पर तो चुंबक को दिखा दिए कि हाँ ऐसे चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती है, लेकिन इसमें कैसी होगी, तो इसको दिखाने के लिए कुछ जुगाड़ लगाया गया। क्या किया गया, एक यहाँ पर कार्डबोर्ड ऐसे बना दिया गया, ठीक है, एक मिनट अच्छा से बना रही हूँ, ऐसे कर कर ऐसे कार्डबोर्ड तैयार किया गया, ठीक है। और इस कार्डबोर्ड को बीच में से ऐसे इसी तार को क्या कर दिया गया, गुजारा गया, जिसमें से नीचे से ऊपर क्या हो रही थी, धारा प्रवाहित हो रही थी। और इस कार्डबोर्ड पर इस तरह छोटे छोटे क्या कर दिए गए, लौह चूर्ण, लोहा का चूर्ण मिश्रण इसमें क्या कर दिया गया, इस तरह डाल दिया गया, छिड़क दिया गया उस पर, ठीक है। और इसमें से तार से धारा प्रवाहित कर दी गई नीचे से ऊपर। तो हुआ क्या, इस कार्डबोर्ड को थोड़ा सा ऐसे थोड़ा सा दबाया गया, थोड़ा सा हिला दिया गया, तो ये जो कार्डबोर्ड में लौह चूर्ण थे अब ये एक अरेंज में, एक सीक्वेंस में क्या हो गए, बट गए, ऐसे गोल गोल अरेंज हो गए, ठीक है, इस तरह, ठीक है। यानी कि इस कार्डबोर्ड पर जो लौह चूर्ण था, इस विद्युत धारा प्रवाहित, इस तार से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उस गोल वक्र में क्या हो गए, व्यवस्थित हो गए, अरेंज हो गए। देखिए मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली कर कर दिखा रही हूँ। मान लीजिए इस तरह का वो कार्डबोर्ड लिया होगा और ये हो गया तार, और इसके बीच में से ऐसे घुसा दिया गया है ऐसे, ठीक है, ऐसे, ठीक है। और इसी के ऊपर क्या कर दिया गया, ऐसे लौह चूर्ण, एक मिनट, ये इस तरह कर दिया गया तार को, और नीचे से ऊपर धारा प्रवाहित कर दी गई। देखिए आपको ज़रा ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। इस तरह ये कार्डबोर्ड है और इसी के ऊपर लोहा का चूर्ण छिड़क दिया गया कार्डबोर्ड के ऊपर, और इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित की गई और इस कार्ड को थोड़ा ऐसे धपधपाया गया, हिलाया गया, तो ये जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही थी इसके कारण वो जो लौह चूर्ण थे वो एक सीक्वेंस में यानी कि वक्र में गोल गोल अरेंज हो गए। एक मिनट में आप लोगों को दिखाई देती हूँ। ऐसे क्या हो गए, ऐसे गोल गोल, ऐसे गोल गोल अरेंज हो गए। जितने भी लौह चूर्ण थे वो ऐसे गोल गोल अरेंज हो गए। और तो इस लौह चूर्ण, लोहे के चूर्ण को इस तरह गोल गोल व्यवस्थित हो जाने से ये बात हमें समझ में आ गई कि ये जो सीधा धारावाही चालक तार है, धारावाही चालक तार सीधा है ना, तो इसका जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती है वो वक्र में व्यवस्थित होती है, यानी कि गोल गोल होती है। तो ये सीधा धारावाही चालक तार हो गया, इसका चुंबकीय क्षेत्र कैसा होगा, तो चारों तरफ वक्र में होगा, वक्र रेखाओं में होगी, यानी कि ऐसे गोल गोल होंगी, ठीक है। तो एक सीधा धारावाही चालक तार का चुंबकीय क्षेत्र वक्र होता है, गोल, चारों तरफ वक्र रेखाओं में होती है। अब आगे बात आती है विद्युत धारावाही वृत्ताकार पास के कारण चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है। विद्युत धारावाही वृत्ताकार पास का मतलब होता है, ये तो सीधा तार था जिसको सीधा धारावाही चालक बोल रहे थे, जिसमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही थी, लेकिन ये विद्युत धारावाही वृत्ताकार पास है, मतलब ये भी एक तार है जो कि इस तरह क्या है, गोल है। एक मिनट आप लोगों को अच्छा से बना देती हूँ, देखिए इस तरह होता है आप लोगों का विद्युत धारावाही वृत्ताकार वृत्ताकार पास, यानी कि गोल वृत्ताकार क्या है, ये तार बना दिए गोल, और इसमें से ऐसे बैटरी को जोड़ देना है, ठीक है। ऐसे ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, ये निगेटिव टर्मिनल, मतलब इसमें से इस वृत्ताकार पास से क्या होगा, ऐसे विद्युत धारा प्रवाहित होगी इस दिशा में, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, मतलब तार को गोल बना दीजिए वृत्ताकार, जैसे कि आप लोगों को दिखाई दे रही हूँ, देखिए वृत्ताकार। बस यहाँ से जो तार निकलेगी इन दोनों को लाकर ये बैटरी में जोड़ देना है, यहाँ से दोनों तार जो निकलेगा इसी तरह गोल बना देना है तार को, तो वो क्या हो जाएगा, वृत्ताकार पास। अब बात आती है कि इस वृत्ताकार पास से जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो कैसी दिखती है, ठीक है। सीधा धारावाही तारक में तो वक्र में होती है, चारों तरफ गोल गोल घूमती है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, लेकिन ये खुद गोल है आप लोगों का तार, तो इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं कैसे गुजरेंगी। तो देखिए ये भी क्या है, ये सीधा तार जा रहा है, तो इसके भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती है ना, ऐसे गोल गोल अंदर से बाहर निकलती है, देखिए ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ऐसे गोल गोल होती है। इसमें भी गोल गोल होती है, जैसे यहाँ पर गोल गोल है ना, बिल्कुल उसी तरह इस वृत्ताकार पास में भी वक्र रेखा यानी कि गोल रेखाओं में होती है। तो यहाँ पर भी चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा, ऐसे गोल गोल होगा, ठीक है। इस तार का चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं ऐसे ही होंगी। लेकिन बात आती है यहाँ पर, आप लोग एक चीज़ ध्यान दिए, यहाँ पर दिशा भी हम लोगों को मालूम था कि चुंबक में एन से एस की तरफ जाती है। यहाँ पर तो हम लोगों को सिर्फ चुंबकीय क्षेत्र रेखा मालूम चल गया है कि हाँ गोल गोल होती है, इसमें भी गोल गोल होता है, लेकिन दोनों में हम लोगों को ये नहीं मालूम चला है कि दिशा क्या होगी। हम लोगों को ये नहीं मालूम है कि ये जो सीधे धारावाही चालक के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं गोल गोल घूम रही है, ये किस दिशा में घूम रही है, इधर से इधर घूम रही है कि इधर से इधर घूम रही है, या फिर इसमें भी हम लोगों को नहीं मालूम चला है कि ये अंदर से ऐसे बाहर निकल जा रही है। मतलब इस वृत्ताकार पास में भी जो आप लोग देख पा रहे हैं, इसमें भी हम लोगों को नहीं मालूम है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं इस तरह अंदर से बाहर की तरफ आ रही है कि बाहर से अंदर की तरफ जा रही है, इस तरह घूम रही है कि इस तरह घूम रही है, इसमें भी हम लोगों को नहीं दिशा मालूम है। तो दिशा को मालूम करने के लिए दोनों में, दोनों कंडीशन में हम लोगों को एक नियम पढ़ना पड़ेगा जिसका नाम है मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम, ठीक है। तो उसको समझने के लिए मैं इस एरिया को क्या करूँगी, मिटा दूंगी। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर हम लोग उस नियम को पढ़ते हैं। अब चलिए जरा मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम समझ लेते हैं। बहुत ही सिंपल है। दक्षिण हस्त मतलब दाहिना हाथ का नियम है, ठीक है। आप लोग अपना दाहिना हाथ का यूज़ कीजिएगा, राइट हैंड का, तभी ये नियम काम करेगा। ये नियम कहता है कि जो आप लोगों की धारा की दिशा है, जिधर से जिधर धारा प्रवाहित हो रही है उधर आप लोगों को अंगूठा को लेकर जाना है, ठीक है। और बाकी जितनी भी उंगलियां होंगी वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएंगी। जैसे कि मान लीजिए ये आप लोगों का चालक तार हो गया, विद्युत धारावाही सीधा चालक तार, इसमें से मान लीजिए नीचे से ऊपर की तरफ धारा प्रवाहित हो रही है, मतलब धारा की दिशा क्या है, नीचे से ऊपर। एक मिनट, तो अब आप लोग इसकी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताइए, कैसे बता सकते हैं? धारा की दिशा की तरफ अंगूठा की दिशा करना है, अंगूठा को रखना है, तो ये रख दिए, ठीक है, ऐसे ऐसे हो गया। अब बाकी जितनी भी उंगलियां हैं वो क्या बताएंगी? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, मतलब ऐसे, ठीक है, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र जो है ना वो ऐसे प्रवाहित, ऐसे घूम रही है, ऐसे है, ऐसे ऐसे चुंबकीय क्षेत्र गोल गोल इस दिशा में, किस दिशा में? इस दिशा में, ठीक है, ऐसे फिर ऐसे गोल गोल प्रवाहित। एक मिनट एक बार और देख लीजिए, ये सीधा धारावाही चालक तार हो गया, नीचे से ऊपर धारा प्रवाहित हो रही है, बिल्कुल अंगूठा को भी उसी तरह रखना है, अंगूठा भी उसी तरह हो गया। अब जितने भी उंगलियां होंगी वो क्या करेंगी? चुंबकीय क्षेत्र को बताएंगी, तो चुंबकीय क्षेत्र इस दिशा में है। ये उंगलियां किधर बता रही है? ऐसे कर कर ऐसे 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 चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, यानी कि इस दिशा में क्या होगा? चुंबकीय क्षेत्र का वक्र हम लोग दिखाएंगे। तो ऐसे फिर ऐसे, मतलब ऐसे था, ऐसे अंदर जा रही है चुंबकीय क्षेत्र, ऐसे अंदर जा रहा और इधर से बाहर निकल रहा है, इसीलिए बाहर निकाल दी हूँ। ये हो गया चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। अब जितने भी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं इसी दिशा में घूमेंगी। अब एक और बात बताइए, मान लीजिए इस धारावाही चालक तार से नी ऊपर से नीचे विद्युत धारा प्रवाहित होती तो इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होती? एक बार ज़रा आप लोग कर कर देखने की कोशिश कीजिएगा। ये हो गया चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या है? ऊपर से नीचे, तो अंगूठा को अब ऐसे कीजिए क्योंकि ऊपर से नीचे है। अब आप लोगों का चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी? हाँ, बाकी सभी उंगलियां किधर इशारा कर रही हैं? इधर, यानी कि अब ये जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है अब इधर से इस तरफ है, इस तरह इस तरह, ठीक है। तो ये बात हो गई क्लियर। इस तरह हम लोग निकाल सकते हैं। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर, सॉरी, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर विद्युत धारावाही वृत्ताकार पास के कारण चुंबकीय क्षेत्र देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्या कीजिए, इधर इस तरह विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है ना, देखिए हम एक मिनट, ऐसे विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है तो अपने अंगूठा को बिल्कुल विद्युत धारा की दिशा में रखिए ऐसे, तो आप लोगों की बाकी सभी उंगलियां का क्या कर रही हैं, इधर इशारा कर रही हैं, मतलब आपका जो विद्युत धारा प्रवाहित होगा ये इधर से निकलेगा और अंदर घुसेगा, बाहर निकलेगा अंदर घुसेगा, ठीक है। तो इसमें से इधर से निकलेंगी और इस तरह अंदर घुसेंगी, ठीक है, इस तरह कर कर इस तरह, फिर इस तरह कर कर इस तरह, बाहर से निकलेंगी अंदर घुसेंगी, बाहर से निकलेंगी अंदर घुसेंगी, ठीक है। तो इस तरह आप लोग खुद से कर कर भी देखिएगा घर पर। तो ये हम लोगों को दिशा भी मालूम चल गया। यही है आप लोगों का मैक्सवेल का दक्षिण हस्त नियम, सॉरी दक्षिण हस्त नियम, ठीक है। तो समझ में आ गया, तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।